विधान सवा चुनाव से पहले जजपा के पूरु विधायक देविंदर बबली भाजपा में शामिल हो गए हैं। दिल्ली भाजपा मुख्यालय में उन्होंने पार्टी का दामन्थामा। उनके अलावा गुरुगराम के पूरु जेल सुप्रिटेंडेंट सुनील सांगवान वे संजय कबलाना भी भाजपा में शामिल हो गए हैं। आपको बता दें देविंदर बबली इससे पहले वर्ष 2014 में निर्दलिय चुनाव लड़े थे लेकिन उस समय सुभास बराला से वो हार गई थे। वर्ष 2019 में कॉंग्रिस में टिकट ना मिलने पर जजपा की तरफ से लड़े और भारी मतों से विजई हुए। भाजपा और जेजेपी में गठबंदन होने के दुरान विधायक देविंदर सिंग बबली का किसानों ने विरोध किया था। वर्ष 2021 में बबली को सरकार में पंचायत मंत्री बनाया गया। वहीं बात करें संजय कबलाना की तो एक बार फिर भाजपा का दामन पकड़ लिया है। विधान सभा चुनाव के बीच भाजपा में शामिल होना राजनितिक गल्यारों में चर्चा का विशय बन गया है। क्यास लगाये जा रहे हैं कि बादली से एक बार फिर भाजपा की टिकट पर संजय कबलाना चुनाव लड़ सकते हैं। संजय ने राजनीती भाजपा से शुरू की थी और बादली हलके से 2009 में भाजपा की टिकट पर चुनाव लड़ा। हलांकि 12495 वोट लेकर तीसरे स्थान पर वो रहे। इसके बाद वह आई अनलडी में शामिल हो गए जहां वे हलका ध्यक्ष रहे। 2019 में जजपा से बादली हलके से चुनाव लड़ा और 2899 वोट लेकर तीसरा स्थान बनाया। जजपा में संजा कवलाना ने जीला ध्यक्ष जजपा प्रदेश पंचायत सेल के ध्यक्ष रहे। दो माँ पहले ही संजा ने जजपा के सभी पदों से इस्तिफा देकर पार्टी छोड़ दी थी। देश और दुनिया की और भी बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जर्बूर करेंगे।